इसका डर है मोदी जी को कि अगर हम ईवीएम के बिना हम जीत ही नहीं पाएंगे। ईवीएम से वोट ट्रांसफर होगा, हम देंगे वोट किसी बीजेपी छोड़ के किसी का भी बटन दबाएंगे जाएगा कमल छाप में। सुप्रीम कोर्ट स्वयं संज्ञान ले, ईवीएम में जो घोटाला हो रहा है या उसको रोकने के लिए जो है इसको सार्वजनिक रूप से जो है चुनाव निष्पक्ष कराने काम करे। मैं मीडिया वाले से अपील करता हूं भाई, वो समय दूर नहीं जब आपको जनता जो है खोज खोज के पिटाई करेगी। ये वोटर कार्ड क्या है, आधार कार्ड क्या है, पैन कार्ड क्या है, पासबुक क्या है, बिजली बिल क्या है, ये नागरिकता प्रमाण नहीं है?
हम्म। हम्म।
आप नागरिकता दोगे?
भारतीय जनता पार्टी जो थी पहले भारतीय झुट्ठा पार्टी, अब वो भारतीय जुमला पार्टी हो गई। ईवीएम से नहीं, वीवीपैट से चुनाव होना चाहिए ताकि सार्वजनिक हो।
हजार करोड़ रुपया जो है आरबीआई ने सौंपा सुप्रीम कोर्ट के फटकार पे।
हम्म। हम्म।
कितने करोड़ फंडिंग हुए? ये क्राउड फंडिंग आता कहां से है?
नमस्कार, मैं BEAUTY GIRI और आप देख रहे हैं National Dastak। दो दिनों से कॉन्स्टिट्यूशन क्लब में एक प्रोग्राम चल रहा है और उस प्रोग्राम के स-, आयोजक जो है इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं और इनके सहयोगी भी तमाम जो लोग हैं वो भी मौजूद हैं। एक बार मैं सबका नाम बता दूं, डॉक्टर संजय वाल्मीकि जिन्होंने ये पूरा प्रोग्राम आयोजन किया था, उनके साथ सहयोगी हैं santoshadiwasi, satishsingh, vishalrawat, sanjaysharma और kishankumar जो हैं, ये सभी संयोग, इनके सहयोगी रहे हैं। सीधे इनसे बातचीत करेंगे। आपको बता दें ये बिहार के भागलपुर से आए हैं। सर, इस बैठक में क्या कुछ हुआ? संविधान बचाने की बातें कही गई और कुछ रणनीतियां भी रही चुनाव को लेकर, क्या कुछ बातें हुई जरा बताइए उसके बारे में।
देखिए, इससे सबसे पहले मैं National Dastak को बहुत बधाई देता हूँ कि ये देश की बड़ी चैनल है और बिहार से मैं आया हूँ।
हम्म।
लगातार दो दिनों से दिल्ली में हम लोग सारा टीम बैठक कर, कर रहे हैं। उनतीस स्टेट से लोग आए हुए थे दिल्ली में और अभी हम लोगों ने निर्णय लिया है कि बीजेपी को रोकने के लिए जो सारे संगठन हैं देश के, दिल्ली बुला करके एक मोर्चा का निर्माण किया है हम लोगों ने।
हम्म। हम्म। हम्म।
और प्रकाश अंबेडकर साहब देश के बड़े नेता हैं, जिसका मैं प्रदेश प्रभारी हूँ, वंचित बहुजन मोर्चा का, इंडिया अलायंस शामिल है।
हम्म।
तो हम लोगों ने निर्णय लिया है कि जो वहाँ पे बीजेपी कैंडिडेट उतारेगी, ये मोर्चा जो है, जो बीजेपी को हराने में जो कैंडिडेट सक्षम रहेगा, काबिल रहेगा, उसको हम लोग मदद करेंगे।
हम्म। काबिल हो। हम्म। हम्म।
कारण क्या है मसौदा कि पूरे,
अच्छा, मतलब आप कह रहे हैं बीजेपी के खिलाफ में, बीजेपी के खिलाफ कैंडिडेट जो उतरा हुआ है मैदान में, उसको जिताने में आप समर्थन करेंगे।
हाँ, खासकर मैं बिहार से आता हूँ, वहाँ पे नीतीश कुमार और बीजेपी शामिल है और कुछ दिन पहले नीतीश कुमार जी हम लोग साथ थे।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो बिहार के लोगों को ठगने का काम किया है, धोखा देने का काम किया है, पिछड़े दलित आदिवासी और मुस्लिम को धोखा देने का काम किया है।
हम्म।
तो मैं आपके चैनल के माध्यम से बिहार वासी एवं देश के लोगों को अपील करता हूं कि बीजेपी को हराने में जो संगठन, जो मोर्चा, जो शक्ति, जो पावर, जो पैसा जो लगाना होगा, हम लोग संविधान बचाने में लगाएंगे।
हम्म। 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 हम्म।
क्योंकि मोदी जी जब बाहर जाते हैं तो बोलते हैं कि मैं बुद्धिस्ट कंट्री से आया हूँ और बुद्ध के नाम से जो है लाखों करोड़ों रुपया चंदा अगुवाई करके यहाँ हिंदू और मुस्लिम की लड़ाई और दलित पिछड़ों और मुसलमान को मारने काम कर रहा है।
हम्म। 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 बुद्ध के नाम पे पैसे लिए गए हैं।
करोड़ों रुपया जो फंडिंग हुआ है जापान से, जो कुछ मेट्रो अभी गुजरात में चला है, तो जापानी लोगों ने करोड़ों अरबों रुपया देकर जिसका जो फंडिंग जो है अभी राम मंदिर को बनाने में हुआ है, तो हम लोग बुद्धिस्ट हैं और बुद्धिस्ट यहाँ मारे जा रहे हैं।
हम्म। हम्म।
और समाज का जो विचार जो लोग हैं, अभी आप देख रहे होंगे कि करोड़ों हजार करोड़ रुपया जो है आरबीआई ने सौंपा सुप्रीम कोर्ट के फटकार पे।
हम्म। हम्म।
कितने करोड़ फंडिंग हुए, ये कोर्ट फंडिंग आता कहाँ से है? तीसरा, मैं आपके चैनल से माध्यम से ये कहना चाह रहा हूं कि जो पीठासीन अधिकारी हैं, माननीय चुनाव आयोग ने संज्ञान ले कि डीएम मालिक होता है, तो जब डीएम मालिक होगा तो डीएम को पावर रहता है कि वोट काउंटिंग के दिन जो है डीएम जो है निजी जो है किसी राज्य के जहां मुख्यमंत्री हैं, बीजेपी अलायंस के मुख्यमंत्री हैं, तो वो लोग गड़बड़ी करता है।
हम्म। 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 हम्म।
तो मैं आपके माध्यम से चुनाव आयोग को और खासकर सुप्रीम कोर्ट को मैं, मैं अपील करता हूं कि सुप्रीम कोर्ट स्वयं संज्ञान ले कि इस तरह की गड़बड़ें जो है, चुनाव जो ईवीएम का तो बात चल ही रहा है, ईवीएम में जो घोटाला हो रहा है या उसको रोकने के लिए जो है इसको सार्वजनिक रूप से जो है मीडिया और खासकर जो है सीसीटीवी कैमरा जो आता है उसको सार्वजनिक करके चुनाव निष्पक्ष कराने का काम करें।
हम्म। लेकिन मतदान जब होता है तो वहां पर गोपनीय का, गोपनीयता के भी ध्यान रखने होते हैं।
जी
सीसीटीवी में सारी चीजें वो निकल कर बाहर आ जाएगी, तो इसका भी तो समस्या है।
देखिए, ऐसा है कि अभी जो चुनाव आयुक्त हैं, सुप्रीम कोर्ट एक मायने में जो अभी पूरे देश भर में चल रहा है ईवीएम हटाओ देश बचाओ, दूसरा है कि मोदी हटाओ देश बचाओ, तीसरा है संविधान बचाओ देश बचाओ।
हम्म। हम्म।
तो हम लोग संविधान के मानने वाले हैं और मोदी जी का एजेंडा है कि हम हिंदू राष्ट्र बनाएंगे।
हम्म।
हिंदू राष्ट्र मतलब क्या हुआ कि हिंदू जब भी बनेगा हिंदू राष्ट्र तो ब्राह्मण क्षत्रिय शूद्र वैश्य होंगे।
हम्म।
मतलब हिंदू होने का लिहाजा ये है कि आप देख रहे होंगे कि दलितों की पिटाई हो रही है, आरक्षण जो है निजीकरण आला रहा, बड़े बड़े अडानी कंपनी को जो है आज किसान आंदोलन क्या कहाँ से कहाँ चला गया।
हम्म।
किसानों की समस्या जो है देश की समस्या है, पिछड़ों की समस्या देश की समस्या है।
हम्म।
निजीकरण स्कूल और बैंक जो है सारे बेचे जा रहे हैं।
हम्म।
सत्रह से अट्ठाईस बैंक जो है मर्ज कर दिया गया, तो बैंक जब मर्ज हुआ तो वहां पे जो है एक मालिक हो गया और वो अपने हिसाब से जो है मालिक अपना नौकर रखता था, तो आरक्षण तो गई।
हम्म। हम्म।
अभी आपने देखा होगा कि आर्मी का बहाली हुआ, मतलब आर्मी मतलब चार साल का ट्रेनिंग लेगा, वो कैसा आर्मी होगा, उसको क्या व्यवस्था होगा।
हम्म।
तो ये सारी व्यवस्था देखते हैं कि जो मोदी के जो एजेंडे हैं कि मीडिया जो है, जो कुछ मीडिया छोड़ करके बाकी सारे मीडिया जो है मोदी, अ, मतलब गोदी मीडिया हो गई है।
हम्म।
तो मैं मीडिया वाले से अपील करता हूं भाई, वो समय दूर नहीं जब आपको जनता जो है खोज खोज के पिटाई करेगी।
हम्म।
तो मैं मीडिया खास करके जो पब्लिक देख रहा है, जो मीडिया झूठ परोस रहा है, शाम में सात से आठ बजे जितने भी बाबा हैं आपके देश के बाबा, जितने कथावाचक हैं, हजारों करोड़ रुपया जो है राम का कथावाचक करके, श्याम का कथावाचक करके, सारा बटोर करके मोदी को दे रहा है।
हम्म।
तो मैं ये संगठन जो है कल और परसों जो दिल्ली प्रेस क्लब में, कॉन्स्टिट्यूशन क्लब में जो एक समिति बनी है, उस समिति के हम, हम लोग जो है सारे लोगों से अपील कर रहे हैं कि देश के जहां जहां मोदी के खिलाफ जो है हम लोग जितना ताकत संगठन के, सोशल संगठन के माध्यम से और राजनीतिक संगठन के माध्यम से हम लोग लड़ेंगे और देश में एक संविधान को फिर से पुनर्बहाल करने की लड़ाई चल रही है।
हम्म। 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 एक मकसद जो है क्लियर दिख रहा है कि आपको मोदी सरकार को किसी भी तरीके से हराना है, उसे हटाना है। आखिर क्यों मोदी सरकार से इतनी प्रॉब्लम क्यों है आपको?
मोदी सरकार से प्रॉब्लम नहीं है, उनके विचारों को प्रॉब्लम है।
हम्म। हम्म।
एक ऐसी सोच है जो नागरिक को नागरिक नहीं रहने देना चाहती है।
हम्म। हम्म।
सीए क्या हुआ? सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट है।
पर अमित शाह तो कह रहे हैं कि ये नागरिकता देने के कानून है, छीनने का नहीं है।
अरे अरे भाई, आप नागरिकता देने वाले कौन होते हो?
हाँ।
नागरिकता तो डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर ने संविधान दिया है। ये वोटर कार्ड क्या है, आधार कार्ड क्या है, पैन कार्ड क्या है, पासबुक क्या है, बिजली बिल क्या है?
हम्म। हम्म।
ये नागरिकता प्रमाण नहीं है। आप नागरिकता दोगे इस देश को रहने वाले लोगों को? वो एक डाटा कलेक्ट करने का माध्यम है कि कितने लोग जो है भूमिहीन है।
हम्म।
भूमिहीन कौन है? पिछड़े दलित आदिवासी यहाँ के, जो जल जमीन जमीन पर कब्जा था, जो पहाड़ पर रहते हैं, जो बाढ़ में बह गए, जो भूमिहीन है, जो खाना बदोश है, वो लोग कहां से भाई आपको जो है ऑनलाइन ऑफलाइन आवेदन देगा भाई पोर्टल पे?
हम्म। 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 हम्म।
तो एक बड़ी साजिश जो है आप देख रहे हो, रोहिंग्या मुसलमान, अरे मुसलमान इस देश का जो है मूल निवासी है।
हम्म।
अब मुसलमान और हिंदू लड़ा रहे हो, यहाँ 18 से 19 धर्मों के लोग भारत में रह रहे हैं, अब कैसे रोकोगे उनको रहने के लिए?
हम्म।
इसके पहले कानून नहीं है, सीए है, एनपीआर है, सीपीआर है, कई तरह के कानून जो है पहले से डॉक्टर अंबेडकर साहब ने दे दिया है कि हम भारत के लोग
हम्म।
और आजादी से रहेंगे।
कानून कानून तो ये भी है ना कि जो बाहर से लोग आते हैं उन्हें भी भारत की नागरिकता देने के कुछ प्रावधान होते हैं, उसी में कुछ संशोधन करके कुछ नया किया गया है।
ये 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 मोदी के पहले कांग्रेस सरकार थी, उसके पहले भी सरकार रही।
हाँ। हम्म।
बाबा साहब जब संविधान लिख रहे थे तो उसमें साफ लिखा है कि यहाँ भारत में रहने वाले लोग भारत के नागरिक हैं, एक वोट देने का अधिकार है।
हम्म। हम्म।
जब जैसे आप वोट देते हैं तो एक वोटर बन जाते हैं और एक वोट जो है पूरा लोकसभा से लेकर के, पंचायत से लेकर के, प्रखंड से लेकर के वो वोटर जो है उसका मालिक होता है।
हम्म। हम्म।
तो आप उसको मान कहा रहे हो कि वो जो वोटर है उसको आ, मालिक क्यों मान रहे हो आप? नहीं मानना चाहते।
हम्म।
तो मैं आपके माध्यम से पूरे देशवासियों को जो सीए जो है और 370 जो अभी देख रहे हैं और तीसरा है निजीकरण का दौर चल रहा है, बैकलॉग कहाँ चले गए, यूनिवर्सिटी का क्या हाल हो गया देश में, मंदिर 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 से क्या होगा?
हम्म। हम्म। हम्म।
केवल एक वर्ग को फायदा है, वो ब्राह्मण, सारे पिछड़े दलित बैकवर्ड जो लोग हैं वो मंदिर में चढ़ावा देंगे, एटीएम हो गया।
हम्म।
कि सारे बैकवर्ड दलित पिछड़े चढ़वा देंगे और एक आदमी निकालेगा, वो ब्राह्मण निकालेगा।
बीजेपी सरकार के लिए तो ये भी कहा जाता है कि कम से कम शोषितों दलितों को मुख्यमंत्री पद पर चाहे राष्ट्रपति का पद दे देती है, कुर्सी दे देती है, वहां पर कम से कम शासन तो दे रही है।
अभी आप देखे होंगे कि महामहिम राष्ट्रपति महोदय को मंदिर गर्भगृह जाने से रोका गया।
हम्म। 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 हम्म।
इसके पहले रामनाथ कोविंद थे, उनको धक्के मारा गया।
हम्म। हम्म।
कई घटनाएं मैं एग्जाम्पल दे सकता हूं कि जहां पे पिछड़े दलित को जो है मुंह उखाड़ लिया गया।
हम्म। हम्म।
अभी आप हाल में यूपी में मनीषा वाल्मीकि का जो हत्यारा था, 18 लोगों को साक्ष्य के अभाव में बरी कर दिया गया।
हम्म। हम्म।
गुड़िया वाल्मीकि का सरेआम मंदिरों में रेप होता है, क्या हुआ?
हम्म।
रोहिन वेमुला का क्या हुआ? कई ऐसे महिलाएं माँ बहन हैं जो सुरक्षित नहीं है, तो उसका कौन जवाब देगा भाई?
हम्म। बिल्कुल।
किस हालात में आपने उसे बरी किया? और सुप्रीम कोर्ट जो है देखे देखे क्या कर रही है? अभी, अभी बिहार का मैं मामला बता दे रहा हूं कि एक, आ, आनंद मोहन एक वांटेड क्रिमिनल अपराधी पार्लियामेंट में जेल में बंद था।
हम्म। हम्म।
डीएम वहां जेएस कृष्णैया 84 बैच के आईएएस थे बिहार में,
हम्म।
उसको हत्या कर दिया। उसकी पत्नी है जे कृष्णैया, उसकी बेटी पद्मा है। नीतीश कुमार ने कैबिनेट में पास करके उसको बरी कर दिया गया, लोकतंत्र की हत्या किया। तो इस तरह का कानून बदल बदल करके आप दलित को मारने वाले को जब तक, जब तक सांस रहेगा तब तक जेल में बंद रहेंगे, उस कानून को बदल गया।
हम्म।
उनकी पत्नी आज भटक रही है, कौन इंसाफ देगा? पार्लियामेंट वो गई है, मुझे पूरा विश्वास है कि न्यायपालिका पर मुझे पूरा विश्वास है, क्योंकि न्यायपालिका बाबा साहब ने बनाया है और न्यायपालिका से ही उम्मीद अब लगा सकते हैं हम लोग।
हम्म।
क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस से मैं आपके मंच के माध्यम से मांग करता हूं कि संविधान को बचाने में पूरा जज, वकील, डॉक्टर पढ़े लिखे और खासकर मैं स्वर्ण हरिजन जो आर्थिक आधार पे आरक्षण 10% लिया है वो भी बाबा साहब को मानने वाले लोग हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो मैं स्वर्ण हरिजन से ही मांग करता हूं, भाई संविधान बचाओ, देश बचाओ।
हम्म। एक और सवाल है आपसे कि ईवीएम का भी जिक्र हुआ तो कल ही तारीखें आई हैं लोकसभा चुनाव की, 7 चरणों में चुनाव होंगे। उसी दौरान चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने शायराना अंदाज में पूरी तरीके से बता दिया कि ईवीएम जो है वो 100% स्वच्छ है, किसी भी तरीके के उसमें कोई गड़बड़ी नहीं है। कह रहे हैं कि वफादारी आपसे नहीं होती, ईवीएम पर आप दोष मढ़ देते हो, तो क्या कहेंगे आप?
ऐसा है ईवीएम जो है, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन जो है, आप देख रहे हो कि कॉमन सा प्रॉब्लम मोबाइल हैक हो रहा है, चाहे डीएसपी हो या दरोगा हो या आम लोग हो, डेली मोबाइल हैक हो रहा है, करोड़ों रुपया बैंक से जो है निकाला जा रहा है।
हम्म। हम्म।
तो क्या आपको ये नहीं लगता है कि ईवीएम से वोट ट्रांसफर होगा?
हम्म।
हम देंगे वोट, किसी बीजेपी छोड़ के किसी का भी बटन दबाएंगे जाएगा कमल छाप में।
हम्म।
तो इसको रोकने के लिए कई तरह का सुप्रीम कोर्ट में, हाई कोर्ट में कितने सारे आईटी एक्सपर्ट ने दिखाया है करके कि ऐसा होता है, चीन जापान में होता था।
हम्म।
आप ईवीएम से नहीं वीवीपैट से जो है मिलान करिए, आधार कार्ड वोट कार्ड से मिलान करिए और उसको खुलासा करिए।
हम्म।
तो मैं आपके मन से यह भी मांग करता हूं कि ईवीएम जो है अविलंब बैंड होना चाहिए। आपको क्या आपत्ति भाई?
हम्म।
सारे देश के लोग बोल रहे हैं कि ईवीएम बैंड होना चाहिए। मामूली सा जो है अभी करोड़ों रुपया का जो है हैकिंग हो जा रहा है कंप्यूटर के माध्यम से, सेम इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है, कोई भी हैक कर सकता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
आपको आपत्ति, इसका डर है मोदी जी को कि अगर हम ईवीएम के बिना हम जीत ही नहीं पाएंगे।
हम्म। हम्म। तो ये बड़ी बात कही इन्होंने कि मोदी जी को डर है। सर क्या कहेंगे, किस तरीके से तैयारी आप लोगों ने की है बीजेपी को हराने की?
कल कॉन्स्टिट्यूशन क्लब में और आज मीटिंग था हम लोगों का, पूरे देश भर से लोग आए थे राजधानी में।
हम्म।
और बीजेपी को हराने में जो ताकत बहुजन समाज को लगेगी, जहां से बीजेपी का कैंडिडेट रहेगा उनको हराने में हम लोग जो भी कैंडिडेट उतारेंगे उनको फुल फुल सपोर्ट करेंगे, पूरा ताकत देंगे और देश बचाओ संविधान बचाओ बीजेपी भगाओ का नारा हम लोग लगाएंगे।
हम्म। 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 मतलब तन मन धन हर तरीके से सपोर्ट करेंगे।
टोटल पूरा पूरा लगाएंगे, क्योंकि बीजेपी सरकार बहुजनों को हत्या करवाने की सरकार है।
हम्म। हम्म।
भारतीय जनता पार्टी जो थी पहले, भारतीय झूठा पार्टी, अब वो भारतीय जुमला पार्टी हो गई है।
हम्म। हम्म।
वादा बहुत करती है लेकिन जमीन पे कोई,
अब तो बीजेपी के नेता ये भी कह देते कि 400 के पार दो, हम तो संविधान बदल देंगे।
इसलिए 400 के पार कर रहे हैं कि आज पेट्रोल देख लीजिए 100 का पार है ना, उनको जिता दीजिए पेट्रोल 400 पार हो जाएगा।
हम्म। हम्म।
इसीलिए सिलेंडर देख रहे थे ना, कांग्रेस के सरकार में 300 का था ना, आज 1200 का मिल रहा है।
हम्म। हम्म।
तो ये सब उनका जुमला जुमलाबाज है।
हम्म।
और हम लोग बिहार से आए हैं दिल्ली इसी पे चर्चा करने के लिए, और हम लोग बिहार में पूरी ताकत लगाएंगे बीजेपी को हराने के लिए।
हम्म।
हमारा बहुजन संगठन जो है, बहुजन वंचित अघाड़ी मोर्चा या जितने भी हमारे बहुजन समाज का संगठन है, सब लोग एकजुट होकर के हम लोग बहुजन से, समाज से जो कैंडिडेट आएंगे उनको जिताने का काम करेंगे।
हम्म। हम्म। तो ये बहुजनों का जोश है कि बिहार से चलकर दिल्ली तक आए हैं संविधान बचाने के लिए। सर क्या कहेंगे, संविधान बचाने के लिए किस तरीके से आप लोग लड़ रहे हैं, क्या कुछ तैयारियां हैं?
जो भी है सपोर्ट करेंगे जितना भी हो सके, साथ जो भी हो साथ में रहेंगे हम लोग, मिलके आवाज़ लगाएंगे बचाने के लिए।
हम्म। ठीक है, तो ये आपको दिखा दे एक बार फिर से, ये सभी जो है ये अपनी टीम को लेकर आए हैं। हाँ, कुछ बोलना चाहते
और एक बात बता दूं, <clears throat> बिहार में, बिहार में जिस तरह का माहौल है बीजेपी का, या पूरे देश में जिस तरह का माहौल है, दलित विरोधी सरकार जो है ये वोट भी, जैसे ईवीएम का बात किया आप लोगों ने, डॉक्टर साहब ने बताया अभी, ये तो एकदम सही बात है, क्योंकि मेरा समाज जो है वोट बीजेपी को कभी नहीं दी।
हम्म। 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 हम्म।
2014 में जब सरकार बनी थी केंद्र में नरेंद्र मोदी की, तो वोट मेरा बहुजन समाज को ही दिया जाता है, लेकिन बीजेपी के पास कैसे चला जाता है, इतना कैंडिडेट कैसे जीत जाता है?
हम्म। हम्म।
आज ओपिनियन पोल ले लीजिए, पोल ले लीजिए बिहार में जाके, आधी आबादी आपको 75% लोग बहुजनों को मदद करती है और मेरा बहुजन समाज हार जाता है।
हम्म। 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 हम्म।
ये सही बात कहा इन्होंने कि ईवीएम से नहीं वीवीपैट से चुनाव होना चाहिए ताकि सार्वजनिक हो।
हम्म। तो ये जिस तरीके से बता रहे हैं कि जनता वोट कहीं और करती है और जीत बीजेपी की हो जाती है, ये सवालिया निशान खड़े करते हैं। बाकी इस पूरी बातचीत पर अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए। कैमरामैन आशीष के साथ BEAUTY GIRI, national Dastak।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को Subscribe करने के लिए रेड कलर के Subscribe बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।